जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, नए वर्ष की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। माता रानी आपकी हर इच्छा को इस वर्ष में पूरा करे। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नए वर्ष के पहले दो दिनों के, यानी कि 1 जनवरी और 2 जनवरी के कुंभ राशिफल के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इस नए वर्ष की शुरुआत आपके लिए कैसी हो रही है, क्या ग्रह नक्षत्रों की स्थिति होगी, कौन से शुभ योग बन रहे हैं और उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर किस तरह से होने वाला है, सब कुछ जानेंगे आपके जीवन से जुड़े हर क्षेत्र के बारे में। बस आपसे छोटा सा निवेदन है, एक तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियाँ प्राप्त होती रहेंगी। तो दोस्तों, 1 जनवरी और 2 जनवरी 2021 की बात कर रहे हैं। इन दो दिनों की तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में सबसे पहले जान लेते हैं। तो इस नए वर्ष की शुरुआत बेहद शुभ संयोगों के साथ हुई है। ये कृष्ण पक्ष की द्वितीय तिथि है जो नौ बजकर तैंतीस मिनट तक रहेगी। उसके बाद तृतीय तिथि लग जाएगी। इस दिन रात्रि तक पुष्य नक्षत्र रहेगा, जो बहुत अच्छे नक्षत्रों में से एक नक्षत्र माना जाता है। शुक्रवार का दिन है। चंद्रमा अपनी राशि कर्क राशि में विराजमान है और सूर्य धनु राशि पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में बैठे हैं। इस दिन जो दिन की शुरुआत हुई है वो अमृत सिद्धि योग, सर्वार्थ सिद्धि योग और गुरु पुष्य योग में हुई है। इस दिन का अभिजीत मुहूर्त सुबह दोपहर के बारह बजकर चार मिनट से बारह बजकर छियालीस मिनट तक है। 2 जनवरी का दिन, ये कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि है, सुबह नौ बजकर नौ मिनट तक। उसके बाद चतुर्थी तिथि लग जाएगी। अश्लेषा नक्षत्र रहेगा। शनिवार का दिन है और दोपहर तक विष्कम्भ नाम का योग बनेगा। इस दिन चंद्रमा रात्रि तक कर्क राशि में रहेंगे, उसके बाद सिंह राशि में चले जाएंगे। इस दिन का अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर पाँच मिनट से बारह बजकर छियालीस मिनट तक है। तो ये थी ग्रह नक्षत्रों की स्थिति और इन्हीं के आधार पर हम जानेंगे कि ये जो दिन है ये आपके लिए कैसा रहने वाला है। कुंभ राशि की बात कर रहे हैं। कुंभ राशि के लोगों के लिए चंद्रमा दोनों ही दिनों में कर्क राशि में बैठे हैं, यानी आपके छठे भाव में बैठे हैं। छठा भाव रोग, ऋण, शत्रु का भाव होता है। इस भाव से हम इन सभी चीज़ों के बारे में जानते हैं। और चंद्रमा जब भी इन भावों में होता है, छठा हो, आठवां हो या फिर बारहवां हो, तो यहाँ चंद्रमा पीड़ित होता है और अगर कोई ग्रह वहाँ पीड़ित करने वाला नहीं है तो अच्छे रिजल्ट्स भी देता है। 1 और 2 जनवरी साल के प्रथम दो दिन हैं और साल के शुरू से ही आपके सभी रुके हुए काम पूरे होने शुरू होंगे। खास तौर से 1 जनवरी का दिन बेहद शुभ है अपने कामों को पूरा करने के लिए, कुछ नए कामों की शुरुआत के लिए, रुके हुए कामों को पूरा करने के लिए। पारिवारिक दृष्टिकोण से ये दिन आपके लिए बेहद लाभकारी रहेंगे। पिता से आज धन लाभ आपको हो सकता है। अगर आप पैतृक किसी व्यवसाय से जुड़े हुए हैं तो वहाँ से लाभ की स्थितियाँ बन सकती हैं। लव पार्टनर आपकी भावनाओं की कद्र करेगा और आपके साथ समय भी बिताएगा। ये समय आप कुछ लंच के लिए जा सकते हैं, डिनर के लिए जा सकते हैं, कहीं बाहर घूमने का योग आपके लिए बना हुआ है और इस तरह से आपके अगर मनमुटाव कुछ स्थिति बनी हुई थी तो वो भी आपकी दूर होती हुई दिखाई देगी। लेकिन इस दोन इस दिन आप थोड़ा थकान का अनुभव कर सकते हैं, आलस आ सकता है या जो उबन है वो आपके कार्य को प्रभावित कर सकता है। अपनी सेहत का भी आपको ध्यान रखना है, पेट संबंधी कुछ परेशानियां हो सकती हैं, लेकिन मित्रों से मिलना जुलना होगा जो आपके अंदर एक नया जोश भर देगा, एक नई उमंग भर देगा। नौकरी और व्यवसाय करने वाले लोगों के लिए ये समय काफ़ी अनुकूल रहेगा। उच्च पदाधिकारियों यानी आपका बॉस है, जो आपके बड़े अधिकारी हैं, उनसे आज के दिन आपको नरमी से पेश आना है, प्रेम से पेश आना है, इसी में आपकी भलाई है। ये समय आपके परिजनों के साथ बिताने के लिए बेहद शुभ है। इस समय उन किसी अपने परिवार के सदस्यों के साथ मिलकर आप कुछ मनोरंजक चीज़ों में भाग लेंगे और घर का माहौल बहुत अच्छा रहेगा। किसी पुराने दोस्त से भी मिल सकते हैं और किसी दोस्त के साथ कुछ लड़ाई झगड़े की स्थिति थी, विवाद चल रहा था तो वो भी आपका सुलझता हुआ दिखाई देगा, लेकिन इसके लिए पहला कदम आपको ही बढ़ाना होगा। आपका आत्मविश्वास भरपूर रहेगा, आकर्षण व्यक्तित्व रहेगा और आप अपने कार्यक्षेत्र में अपनी कुशलता दिखा पाएंगे। लेकिन जहाँ तक आलस और थकान की बात है तो आलस को आपको त्यागना है और थकान है तो समय समय पर आपको आराम ज़रूर करना है ताकि आपके काम को ये प्रभावित ना कर सके। ये दिन कुछ धर्म कर्म के कार्यों में भी बीतेगा, कुछ धार्मिक क्रियाकलापों में भाग ले पाएंगे और जो इस राशि के कारोबारी व्यक्ति हैं उनके लिए कुछ नई स्थितियां निर्मित हो रही हैं। कुछ नए लोगों से मिलना जुलना हो सकता है, कुछ नए संपर्क आपके बढ़ सकते हैं। ज़्यादा लोगों से संपर्क आपके लिए लाभदायक ही रहेगा। कुछ यात्रियों, कुछ व्यावसायिक लोगों के लिए यात्रा का योग भी है और ये यात्राएं आपकी सफल रहेंगी। संतान की तरफ से चिंता मुक्त रहेंगे। आय के साधन बनाने के लिए जो प्रयास करेंगे उनमें आपको सफलता प्राप्त होगी। अगर आप इस दौरान यात्रा करते हैं इन दो दिनों में, तो यात्रा के दौरान किसी विशेष व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है जो आपके लिए कुछ नई राह खोल सकता है, कुछ नई स्थितियां को परिवर्तित कर सकता है। दूसरों को खुशियां देकर और पुरानी गलतियों को भुलाकर आप इस समय को सार्थक बनाएंगे। एक चीज़ का ध्यान रखें, तब तक कोई वादा ना करें जब तक कि आप पूरी तरह से उसे पूरा करने में सक्षम ना हो। इन चीज़ को आपको ध्यान में रखना है, किसी को भी वादा नहीं करना है जिसको आप निभा ना सकें।
और कोई भी परेशानी होती है तो मुस्कुराकर दरकिनार आप कर सकते हैं या फिर उसमें फंसकर आप परेशान रह सकते हैं। तो चॉइस आपकी है कि आप अपने दिनों को किस तरह से व्यतीत करना चाहते हैं। छोटी छोटी परेशानियों को आपको भूलना है, छोटी छोटी बातों को तूल नहीं देना है। इन चीज़ों को जितना अवॉइड करेंगे उतना आपके लिए अच्छा होगा। आप खुद भी प्रसन्न रहेंगे और दूसरों को भी प्रसन्न रखेंगे। तो इस नए वर्ष की शुरुआत आपको अच्छे तरीके से करनी है। आपके घर के जो बड़े बुजुर्ग हैं उनका ध्यान रखना है, उनकी सेवा करनी है, आशीर्वाद प्राप्त करना है। विद्यार्थियों की यदि बात की जाए तो इस राशि के जिन स्टूडेंट्स ने अभी कुछ समय पहले किसी प्रतियोगी परीक्षा में भाग लिया था तो उसका परिणाम आपके हक में आ सकता है। इन दिनों में आपको कोई खुशी की बात ज़रूर पता चल सकती है। वो आपकी कहीं एडमिशन से रिलेटेड हो सकती है, आप जहां एडमिशन पाना चाहते थे वहां आपका एडमिशन हो जाए, या फिर आपका कोई रिजल्ट आ जाए जिससे आपको काफ़ी प्रसन्नता मिलेगी। चंद्रमा छठे भाव में है तो कुछ ना कुछ परेशानियां भी ज़रूर देंगे और सबसे ज़्यादा तो आपको अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना है। बाहर का खाना पीना हो सके तो अवॉइड करें या फिर तला भुना ज़्यादा आप ना खाएं, वरना पेट संबंधी परेशानियां आपको परेशान कर सकती हैं। सेहत का खास तौर से ख्याल रखें। सेहत खराब होगी तो मानसिक रूप से भी आप तनावग्रस्त रहेंगे और साथ में खर्चों में भी बढ़ोतरी देखी जा सकती है। खर्चे ज़्यादा आपके बढ़ सकते हैं, तो खर्चों को भी थोड़ा सा कंट्रोल करने की आपको कोशिश करनी है। इन दो दिनों में अगर आपके लिए उपायों की हम बात करें तो इस दौरान अपने इष्ट देव को ज़रूर प्रसन्न करें, अपने इष्ट देव का नाम ज़रूर लें, उनके मंत्र का जप आप करें जो आपके लिए लाभदायक रहेगा। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें ताकि ज़्यादा लोगों तक ये पहुंच सके। धन्यवाद।